हेलो दोस्तों नमस्कार। आज की इस video में हम बात करने वाले हैं व्हाट्सएप की ऐसी ट्रिक के बारे में जो कि सभी को ज़रूरत पड़ती ही है। जैसे कि अगर आप किसी से चैट करते हैं या फिर आपके पास कोई भी यहाँ पर मैसेज करता है, तो जैसे कि अभी आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, अब यहाँ पर जो मैसेज हैं वो इंग्लिश में आ रहे हैं और मुझे यहाँ पर इंग्लिश नहीं आती है और इसी के साथ में मुझे यहाँ पर लिखना भी नहीं आता है। तो मैं किस तरीके से यहाँ पर लिख सकता हूँ, कहने का मतलब मैं यहाँ पर बोलूँगा और जैसे कि मैं यहाँ पर हिंदी में बोलूँगा और वो यहाँ पर इंग्लिश में टाइप हो जाएगा। इसी के साथ में मैं इसे यहाँ पर पढ़ भी सकता हूँ, जैसे कि ये बोलकर भी बताएगा।
और घर पर सब कैसे हैं? मैं कल सभी से मिलने आ रहा हूँ और इसके साथ ही हम कल भी टहलने जाएंगे।
तो इस तरीके से आप यहाँ पर पढ़ भी सकते हैं। इसी के साथ में आप यहाँ पर जैसे कि मैं यहाँ पर अभी इसे ऑन करता हूँ, अब मैं यहाँ पर हिंदी में कुछ भी टाइप करूँगा और वो इंग्लिश में रिप्लाई में उसका दे पाऊँगा। तो इस तरीके की सेटिंग्स है, अगर आप अपने फ़ोन में करना चाहते हैं तो किस तरीके से कर पाएंगे। तो चलिए मैं यहाँ पर आपको सबसे पहले बोल कर दिखाता हूँ। ठीक है, कल आप आ जाओ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो कि मैंने यहाँ पर बोला ठीक है कल आप आ जाओ। ठीक है, तो ऊपर में यहाँ पर लिख के आ चुका है ओके you come tomorrow. ठीक है, तो यहाँ पर मैं इस तरीके से यहाँ पर सेंड कर दूंगा और जो मैसेज है वो यहाँ पर इंग्लिश में चला जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप यहाँ पर रिप्लाई दे सकते हैं। तो कहने का मतलब है आपको यहाँ पर लिखने की भी ज़रूरत नहीं है और आपको इंग्लिश नहीं आती है तब आप यहाँ पर इस तरीके से आपको सिंपली,
और घर पर सब कैसे हैं? मैं कल सभी से मिलने आ रहा हूँ और इसके साथ ही हम कल भी टहलने जाएंगे।
तो इस तरीके से आप यहाँ पर पढ़ भी सकते हैं और आप यहाँ पर
यदि आप स्वतंत्र हैं तो कृपया मुझे उत्तर दें। उत्तर। कृपया।
तो इस तरीके से आप यहाँ पर चैट कर सकते हैं। तो इस सेटिंग्स को आपको किस तरीके से करना है चलिए जान लेते हैं। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें और आपने अभी तक वीडियोस को लाइक नहीं किया है तो वीडियोस को लाइक कर दें। मैं यहाँ से सिंपली कट करता हूँ। ये एप्लीकेशन आपके फ़ोन में पहले ही रहती है, तो अगर आपकी एप्लीकेशन अपडेट मांग रही है तो आप सिंपली इसे अपडेट कर लेंगे। उसके बाद में आपको यहाँ पर सर्च बार में लिखना है हाई dictionary. मेरे फ़ोन में इंस्टॉल हो चुकी है, मैं चलिए इसे ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद में आपके फ़ोन में कुछ इस तरीके से ये ओपन होगी। उसके बाद में आपको यहाँ पर कुछ सेकंड वेट कर लेना है। आपके सामने स्किप का ऑप्शन आ जाएगा, आप यहाँ से स्किप कर देंगे। उसके बाद में आपके सामने इस तरीके से आएगा अपग्रेड टू प्रीमियम। ठीक है, तो आपको यहाँ पर फ्री में यूज करना है तो आपको यहाँ से कट कर देना है। इसके अंदर दो ही ऑप्शन मिलते हैं फ्री में यूज करने के लिए। ठीक है, बाकी आपको पेड मिलेंगे। तो हमें वो दो ऑप्शन में से एक ही ऑप्शन चाहिए, तो हम यहाँ से परमिशंस के लिए अलाउ कर देंगे। उसके बाद में हमें मिल जाएगा लुकअप। ठीक है, इस पर हम सिंपली क्लिक करेंगे।
इस तरीके से हम इस पर सिंपली क्लिक करेंगे। अब आपकी जो भी लैंग्वेज है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, जो भी आपकी फ्रेंड की लैंग्वेज है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। आप यहाँ से इसे ऑन कर देंगे। इसके लिए आपको यहाँ पर परमिशंस देनी होगी, ठीक है। तो हम चलिए यहाँ से परमिशंस दे देते हैं। हम यहाँ कहीं पर भी टच करेंगे एक बार, ठीक है, इस तरीके से टच करेंगे। उसके बाद में हम ऊपर की तरफ यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे, इस परमिशंस को हम यहाँ पर ऑन कर देंगे। तो हमने इस परमिशंस को ऑन कर दिया है। उसके बाद में हम बैक कर देंगे और फिर हम यहाँ पर सेट परमिशन पे जाएंगे, एक्सेप्ट पे हम सिंपली क्लिक कर देंगे एक बार, ठीक है। उसके बाद में हम इस पर सिंपली टच करेंगे कहीं पर भी और हमें यहाँ पर इस सेटिंग्स पे सिंपली क्लिक करना है। आपको इन दोनों सेटिंग्स को आपको ऑन करना नहीं है, आपको सिर्फ ऊपर वाली ही सेटिंग्स को ऑन करना है और परमिशंस को आपको यहाँ पर अलाउ कर देना है। अगर ये सेटिंग्स आप ऑन कर देते हैं तो आपका एक शॉर्टकट और बन जाएगा यहाँ पर, तो हमें इसकी ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हमें एक ही शॉर्टकट की ज़रूरत है। तो देख सकते हैं हमारे पास ये ऑप्शन आ चुका है, ठीक है। अभी जो translate है वो यहाँ पर इस तरीके से आपको यहाँ पर परमिशन देनी होगी एक बार स्टार्ट now पे, ठीक है। यहाँ पर आपको सिंपल translate का ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप स्पीच कर देंगे, ठीक है, ताकि आपको ये बोलकर भी बताएगा। अगर आप चाहते हैं कि नहीं बोलकर नहीं बताए तो आप सिंपल पे ही रहने देंगे, ठीक है। तो सिर्फ आपको ये translate कर देगा और उसके बाद में आपको ये पढ़कर नहीं बताएगा। अगर आप चाहते हैं कि भाई ये पढ़कर भी बताए तो आप इस वाले ऑप्शन पर सिंपली क्लिक कर सकते हैं, तीसरे वाले पर, ठीक है। उसके बाद में हम यहाँ से बैक कर देंगे। इतना करने के बाद आपके फ़ोन में ये सेटिंग्स आ जाएगी, तो आप यहाँ पर इसे translate कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि चलिए मैं यहाँ पर अभी translate करके दिखाता हूँ आपको,
क्या हम आज कहीं मिल सकते हैं? 2 4। यदि आप स्वतंत्र हैं तो कृपया मुझे उत्तर दें। 18। कृपया बी।
ठीक है। तो इस तरीके से तो आप यहाँ पर translate कर सकते हैं। उसके बाद में आपको यहाँ पर ये ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको मिल जाएगा ये कीबोर्ड का ऑप्शन, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर ये जी बोर्ड वाला ऑप्शन आएगा, तो इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है, आपका इस पर होगा, ठीक है। तो ये ऑप्शन नहीं आते होंगे, तो आपको इस आइकन पर सिंपली क्लिक करना है। जी बोर्ड पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। उसके बाद में आप यहाँ पर इस पर सिंपली क्लिक करेंगे और आप यहाँ पर कुछ भी बोल सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर बोल देता हूँ, ठीक है, हम कल मिलते हैं। उसके बाद में आपका ये कि translate हो जाएगा ऑटोमेटो ही, ठीक है। उसके बाद में हम यहाँ से सेंड कर देंगे, या फिर कोई आप अन्य लैंग्वेज में चाहते हैं तो इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे, वो लैंग्वेज आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर लैंग्वेज भी चेंज कर सकते हैं।